हेलो स्टूडेंट्स मिलते हैं नैन्सी मैम के क्लास में, मैथ्स की क्लास में। ठीक है बच्चों, आपको तो पता ही है कि आप कल क्या पढ़ रहे थे, स्मॉलेस्ट नंबर, और आज हम लोग लार्जेस्ट नंबर पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो लार्जेस्ट का मतलब होता है सबसे बड़ा नंबर। क्या होता है? सबसे बड़ा नंबर। कल आप पढ़ रहे थे सबसे छोटा नंबर, ठीक है, और आज हम लोग पढ़ेंगे सबसे बड़ा नंबर, यानी कि सबसे बड़ी नंबर कौन सी है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। ठीक है बच्चों, मेरे पास यहाँ पर कुछ पिन है, मैं इसे अरेंज कर देती हूँ। ठीक है, अब आपको ये बताना है कि इसमें सबसे बड़ी कौन सी पिन है। ये वाली है पिन सबसे बड़ी, कि ये वाली है, कि ये वाली है, या फिर ये वाली, या फिर ये वाली। आप बता सकते हो यहां से one two three four five number में कौन सी पिन बड़ी है। तो आप इजीली बता सकते हो कि मैम सबसे बड़ी पिन ये है। ठीक है, आप बता सकते हो ना सबसे बड़ी पिन कौन सी है, ये वाली है। तो हमको आज यही पढ़ना है, इन सारे ग्रुप में से, इन सब में से सबसे बड़ा कौन है, इसको मुझे Circle करना है। ठीक है, घेरा करना है, गोल करना है। जैसे मम्मी की रोटी गोल होती है ना, वैसे इसको गोल करके अलग सा हटा देना है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? एक एग्जाम्पल और हम लोग देखते हैं पिन के अलावा। ये आपका इरेजर है। ठीक है, ये क्या है? इरेजर। अब ये भी इरेजर है, ये भी इरेजर है। ये क्या है? छोटी वाली इरेजर है। ठीक है बच्चों, और ये है बड़ी वाली। तो कल आपने क्या पढ़ा है? छोटी वाली इरेजर, और आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? बड़ी वाली इरेजर के बारे में। यानी कि इसमें से दोनों में बड़ा कौन है? तो आप कहोगे मैम ये वाली है। ठीक है, ऐसे ही समझो ये चॉकलेट है, तो आप तो हमेशा बड़ा वाला चॉकलेट खाना चाहोगे, तो यहां पर भी क्या करना है, बड़ी वाली आपको नंबर को Circle करना है, अलग करना है। अब समझ में आया? तो इसको कहा जाता है लार्जेस्ट। क्या बोला जाता है? लार्जेस्ट। और ये क्या है? स्मॉलेस्ट। ठीक है, ऐसे ही स्पिन में क्या है ये? लार्जेस्ट, और ये छोटी वाली क्या है? स्मॉलेस्ट। आई बात समझ में? तो हम लोग अब डेट लगा करके आगे पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है बच्चों, मैं इसको कर देती हूं साइड, और हम लोग आज का डेट लगाएंगे। आज का डेट क्या है? C W twenty third ten twenty twenty है।
हेडिंग क्या है? Circle the largest number. क्या है? Circle the largest number. ठीक है? तो Circle का मतलब होता है गोल करना, लार्जेस्ट का मतलब होता है सबसे बड़ी, और ये क्या है नंबर मतलब संख्या, यानी कि नंबर। ठीक है? तो मुझको उसको Circle करना है। मैं कल क्या बोली थी कि जब आप वन टू थ्री फोर बोलते हो तो जो सबसे पहला नंबर, कोई भी नंबर आप बोलते हो तो वो क्या होता है? सबसे छोटा होता है, यानी कि स्मॉलेस्ट होता है। और अभी क्या करना है, जो सबसे लास्ट में नंबर बोलोगे, यहाँ पर लार्जेस्ट वही है। जैसे मैंने फाइव तक लिखा तो आप नंबर जब काउंट करते हो तो कैसे बोलते हो? Five four three two one count करते हो कभी भी? नहीं, आप रिवर्स नहीं जाते हो। कैसे काउंट करते हो आप? ऊपर से नीचे की ओर जाते हो, ठीक है? अप टू डाउन की ओर जाते हो, ठीक है? आगे की ओर जाते हो, ठीक है? फॉरवर्ड जाते हो। तो ये वाला रिवर्स तो आप कभी काउंट करते नहीं हो। कभी कभी भी आप जब आपको हंड्रेड तक बोलना है तो कभी आप बोलते हो hundred, ninety nine, ninety eight, ninety seven, ninety six, तब लास्ट में आप वन, वो तो बैकवर्ड काउंटिंग करते हो। लेकिन जब भी आपको नंबर बोला जाता है तो आप सीरियल वाइज स्टार्टिंग से नंबर बोलते हो, बोलते हो ना? तो जब स्टार्टिंग से आप नंबर बोलते हो तो जब आप पहला नंबर से स्टार्ट करते हो one two three four five, start कहां से किए हो? वन। तो वन क्या हो गया आपके स्मॉलेस्ट नंबर, ठीक है? और सबसे लास्ट में जो बोले हो वो क्या है आपका लार्जेस्ट नंबर, ठीक है? लास्ट में जो बोलोगे वो लार्जेस्ट, जो स्मॉल में यानी कि फर्स्ट टाइम में बोलोगे वो क्या हो गया स्मॉलेस्ट, यानी कि छोटा। अगर मान लो अगर हम लोग थ्री से करते हैं, टू वन टू को भूल जाते हैं, वन टू को अगर हम लोग भूल जाते हैं तो क्या होता है थ्री फोर फाइव में, ठीक है? अब हम लोग यहां से काउंट करते हैं थ्री फोर फाइव। अब इन तीनों में बड़ा कौन है? तो थ्री से आप काउंट कर रहे हो, यानी कि ये थ्री हो जाता है आपका स्मॉलेस्ट नंबर और फाइव आपका हो जाता है लार्जेस्ट नंबर। ठीक है बच्चों, आई बात समझ में? अब हम लोग ऐसे ही आप जब भी आपको नंबर बोला जाएगा, आपको बोला गया है हमेशा वन से लेकर के टेन तक के नंबर ही इंपॉर्टेंट है, यही आपको सारे नंबर आपको बताते हैं, ठीक है? वन से लेकर टेन नंबर ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इतना टेन नंबर में आपको पता है कि कौन आपके स्मॉलेस्ट है, कौन आपके लार्जेस्ट है, तो आपको पता चल जाएगा। अगर मैं बोलूंगी फाइव और सेवन, फाइव टू सेवन के बीच में सबसे स्मॉलेस्ट कौन है, तो सबसे पहले कौन से नंबर से स्टार्ट कर रहे हो? फाइव, तो ये हो गया स्मॉलेस्ट, सेवन यानी कि हो गया लार्जेस्ट, ठीक है? एट से टेन के बीच में बोलोगे तो एट क्या हो गया स्मॉलेस्ट, टेन हो गया आपके लार्जेस्ट। वन टू फोर में बोलोगे तो वन क्या हो जाएगा आपके स्मॉलेस्ट, फोर क्या हो गया लार्जेस्ट।
ठीक है बच्चों, आई बात समझ में? अब हम लोग नंबर देखते हैं। इसीलिए आपको वन से लेकर के टेन तक का नंबर को अच्छे से जानना ज़रूरी है। ठीक है, अब हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है आपका? ए नंबर में one eight eighteen, one zero ten, six, one four fourteen and one five fifteen. आई बात समझ में? क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपके क्या है? One eight eighteen, ten, six, one four fourteen और वन फाइव फिफ्टीन है। तो इसमें क्या है? सब देखो यहाँ पे दो दो नंबर है। वन एट है यानी कि टू नंबर है, वन जीरो टू है, six, one four, one five, सारे दो हैं, ये अकेला है। तो जो अकेला है यानी कि ये क्या है? स्मॉलेस्ट नंबर है, छोटा, एस मैंने कर दिया। ठीक है, अब आपको पता है सब में टू टू नंबर में मिला हुआ है, तो सबके लेफ्ट साइड में वन वन है। ठीक है, तो जब वन वन है तो आप उसको छोड़ दो। राइट साइड के आप नंबर देखो एट जीरो फोर फाइव। अब आपको पता है कि वन टू थ्री फोर बोलते हो ना, जीरो फिर one two three four five, तो सबसे लास्ट में आपको पता है एटी नंबर आती है, यानी कि एट। ठीक है बच्चों, एट नंबर कब आता है? लास्ट में आता है। यहां पर आप देखो जीरो, यहां से आप वन बोले हो, यहां पर एट आता है। ठीक है, तो इस तरह से जब बाद में आता है यानी कि ये क्या है, मेरी लार्जेस्ट नंबर है, ये वाली लार्जेस्ट। आई बात समझ में? इसको मैंने क्या कर दिया है? Circle. क्या किया है? Circle. तो आपको इस तरह से Circle यानी कि घेरा कर देना है। ठीक है, अब हम लोग आते हैं बी नंबर के क्वेश्चन में। इसमें क्या है? Eight, one six sixteen, five, one seven seventeen और वन वन इलेवन। यहां पर भी सबसे पहले स्मॉलेस्ट नंबर को आप अलग कर दो। यहाँ पे दो नंबर है, यहाँ अकेला है, यहाँ डबल है, यहाँ डबल है। अब ये अकेला नंबर है, इसके आगे पीछे कोई भी नंबर नहीं है, इसके भी आगे पीछे कोई भी नंबर नहीं है, नहीं ना है, तो यानी कि ये दोनों ही स्मॉलेस्ट हैं इन तीनों में से। अब इन दोनों में सबसे स्मॉलेस्ट कौन है? तो सबसे पहले मेरा नंबर आता है फाइव, तब सिक्स, तब सेवन, तब एट, यानी कि एट बड़ी है, फाइव क्या है सबसे इसमें स्मॉलेस्ट है। ठीक है, अब सबसे बड़ी कौन है? तो eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, नहीं यहाँ सेवनटीन है, तो सेवनटीन क्या हो गया मेरे लार्जेस्ट नंबर, यानी कि इसको क्या करना है मुझको, एल फॉर लार्जेस्ट, यहाँ पे एल फॉर लार्जेस्ट। ठीक है, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, मैं समझाने के लिए एल और एस लिख रही हूँ, ठीक है, ताकि आप समझ जाओ। तो ये हो गया सेवनटीन आपके सबसे बड़े हैं, इसीलिए ये क्या है, लार्जेस्ट नंबर। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके C, one one eleven, one two twelve, one four fourteen, one three thirteen and one six sixteen. ठीक है बच्चों, इसमें क्या है? कोई भी सिंगल नंबर नहीं है। जब सिंगल नंबर नहीं है तो आपको 11 से ही बोलना पड़ेगा। 11, 12, 13, 14, 15 नहीं है, 16, यानी सबसे लास्ट में कौन सा नंबर आया? 16। तो ये क्या हो गया आपके लार्जेस्ट नंबर। ठीक है, सबसे पहले कहां से काउंट शुरू किए हो? 11 से। तो ये क्या हो गया आपके स्मॉलेस्ट नंबर और ये क्या हो गया आपके लार्जेस्ट नंबर। आई बात समझ में? फोर नंबर क्वेश्चन देखें जो डी है, one six sixteen, one eight eighteen, two zero twenty, one nine nineteen and one one eleven. यहाँ भी सारे क्या है, क्या है, टू टू नंबर है इसमें, one two one two one two one two one two. ठीक है, तो ये क्या है, इलेवन से ट्वेंटी के बीच का नंबर है। अब तो आप इलेवन से ही काउंट करोगे, तो काउंट करो, इलेवन से बोलना शुरू करो, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, यहां आ जाओ, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी। सबसे लास्ट में कौन सा नंबर बोले हो? ये ट्वेंटी। तो सबसे लास्ट में जो नंबर बोलोगे वो क्या हो जाएगा आपके लार्जेस्ट नंबर। सबके सामने में वन है, इसके सामने वन, इसके सामने वन, इसके सामने वन, इसके सामने वन, लेकिन इसके सामने क्या है? टू है। तो ऐसे भी आप देख करके क्या समझ जाओगे कि ये सबसे बड़ी नंबर है। आई बात समझ में? अब ई नंबर क्वेश्चन देखें, यानी five number question, one two twelve, one six sixteen, one seven seventeen, one eight eighteen, one nine nineteen. अब सबके सामने में यहाँ वन वन है, तो मुझको ये नहीं देखनी है। कौन सी देखनी है? ये टू नंबर वाले, बाद वाले। ठीक है, अब इसमें आप स्टार्टिंग से करो, इलेवन ट्वेल्व वाले नंबर में है क्योंकि वन इलेवन को बताता है, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन नहीं है, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, यहाँ सिक्सटीन आ गई, सिक्सटीन सेवनटीन एटीन नाइनटीन। सबसे लास्ट में किस कौन सा नंबर आया? नाइनटीन, यानी नाइन तो सबसे बाद में आता है, तो नाइन को मैंने Circle कर दिया, यानी कि ये क्या हो गया? लार्जेस्ट नंबर। तो सबसे पहले ट्वेल्व से बोले हो तो ये क्या हो गया? स्मॉलेस्ट नंबर। आई बात समझ में, लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट में? तो यही बच्चों क्या है आपके होमवर्क है, लेकिन होमवर्क में आपको खुद से कोशिश करनी है। ठीक है, होमवर्क के क्वेश्चन आपके चेंज है, सेम नहीं है। ठीक है, तो ये मैंने लगा दिया है क्या, H W twenty third ten twenty twenty, circle the largest number. ये है आपके होमवर्क ए नंबर में। मैं नंबर रीड कर दे रही हूं, आप इसको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना। आप जितना वन से लेकर के हंड्रेड तक, फोर हंड्रेड तक आपको अभी पढ़ाया गया, आप उतना नंबर सीख जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा नंबर स्मॉलेस्ट है और कौन सा नंबर लार्जेस्ट है। ठीक है बच्चों, अभी हम लोग क्या कर रहे हैं? टू फोर ट्वेंटी फोर है यहाँ पर, ठीक है? और ये क्या है? One four fourteen, one six sixteen, two six twenty six और थ्री, ठीक है बच्चों? ये क्या है? Two seven twenty seven, two eight twenty eight, two nine twenty nine, two one twenty one और टू थ्री ट्वेंटी थ्री। अब यहाँ पे सबके सामने में टू टू है। अब आपको यहाँ से बताना है कि ट्वेंटी वन से थर्टी के बीच में कौन सा नंबर लास्ट में आता है। यहाँ पर भी आपको देखना है, वन नंबर को साइड कर दो, सिंगल नंबर को साइड कर दो। यहाँ टू टू है, यानी कि इन दोनों में ही कोई लास्ट नंबर आएगा। तो ट्वेंटी वन से काउंट करना शुरू करो, जो सबसे लास्ट में आएगा वो नंबर आपके लार्जेस्ट हो जाएंगे, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर भी काउंट करना, ठीक है। सी नंबर के क्वेश्चन में रीड कर दे रही हूँ। ये है three, three zero thirty, one three thirteen, two three twenty three और थ्री थ्री थर्टी थ्री। यहाँ पर मैंने एक नंबर कॉमन लिया है थ्री, लेकिन कोई थ्री आगे है तो कोई थ्री बाद में है, ठीक है। अब आपको पता करना है कि सिंगल नंबर में कौन सा स्मॉलेस्ट है, उसके बाद इलेवन की लाइन में कौन सा आता है, ट्वेंटी वन की लाइन में कौन सा आता है, ट्वेंटी वन से थर्टी की लाइन में, फिर थर्टी वन से फोर्टी की लाइन में कौन सी आती है, ठीक है। सब आप जब one two three four five six बोलते हो ना, तो उस तरह से सबकी लाइन बनी है ना, वन से टेन, उसके बाद टेन के बाद क्या बोलते हो, इलेवन, तो eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, तो इलेवन से ट्वेंटी की ओर जाता है। तो वैसे ही ट्वेंटी वन से थर्टी की ओर, थर्टी वन से फोर्टी की ओर, तो सबकी लाइन को आपको देखनी है और पता करना है कि इसमें कौन सी बड़ी है, ठीक है। डी नंबर के क्वेश्चन है one seven seventeen, seven, one, twenty seven, thirty seven, ठीक है बच्चों। तो इसमें देखना है कि कौन सा लार्जेस्ट यानी कि सबसे बड़ी नंबर है। ये सिंगल नंबर है, ये वन नंबर में, ये टू है, ये थ्री है। तब आपको पता चल गया होगा कि कौन सी नंबर बड़ी है, ठीक है बच्चों। अब ई नंबर के क्वेश्चन क्या है, फाइव। फाइव में क्या है, five, two three twenty three, eight, two five twenty five और फोर। अब इसमें आपको देखना है कि सबसे बड़ी नंबर कौन है, ठीक है। सिंगल नंबर यानी कि अकेला, सिंगल को कहते हैं अकेला नंबर, ठीक है। उसको आपको कर देनी है साइड और टू नंबर को आपको एक साथ लेनी है। इन दोनों में आपको कंपेयर करना है कि कौन बड़ी है और कौन छोटी नंबर है। ट्वेंटी वन से थर्टी तक आप बोलना शुरू करो। जो नंबर पहले आएगा वो स्मॉलेस्ट होगा, जो बाद में आएगा वो लार्जेस्ट होगा। तो बच्चों आपको समझ में आ गया कि सबसे पहले बोला जाता है वो स्मॉलेस्ट होता है और सबको सबसे लास्ट में बोला जाता है वो क्या होता है, लार्जेस्ट होता है। तो बच्चों इस तरह से आपका आज लार्जेस्ट का भी चैप्टर समाप्त होता है, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यानी कि नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट दोनों पढ़ेंगे, ठीक है? ताकि आप कंफ्यूज ना हो और इजीली स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर पढ़ सको। ठीक है? प्रैक्टिस करो, समझने की कोशिश करो। ठीक है? नंबर क्या है? ज़्यादा से ज़्यादा आप नंबर पढ़ने की कोशिश करो। वन से लेकर के कम से कम हंड्रेड तक। ठीक है? तब आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। ओके बच्चों? तो अब मैं अपनी क्लास यहीं पे समाप्त करती हूँ। ठीक है? ऑल द बेस्ट घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, ठीक है? और हमेशा अपना हाथ धोते रहिए। ठीक है बच्चों? और अच्छी तरह से पढ़ाई कीजिए। ठीक है? ओके बच्चों बाय बाय टेक केयर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।